Hello everyone, welcome back to my channel Blessings. मैं maninderkaur आपकी स्पेशल एजुकेटर और ट्रेनर। सो, जैसे ही हमने कमिट किया था कि आ, हम आपको टेस्ट के लिए भी अवेयर करेंगे कि आपको कैसे पता चले कि मेरे बच्चे का गट हेल्थ में कोई इशू तो नहीं है, कौन से ऐसे एलर्जेंस हैं जो पेरेंट्स को अभी तक पता ही नहीं है। बिलीव मी, बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जो पेरेंट्स, uh, मीन्स बच्चा मिल्क पे ही है और जो, uh, टेस्ट के थ्रू हमें पता चला कि बच्चे को मिल्क एलर्जी ही निकल गया है ना, और बच्चा हाइपर एक्टिव है। हाइपर एक्टिविटी कैसे डाउन आएगी? डेफिनेटली जब उस बच्चे को उस चीज़ से ही प्रॉब्लम है जो आप डेली उसमें डाल रहे हो। सो, इसी चीज़ के लिए अवेयर करने के लिए आज डाइटिशियन Shruti Kaushal जी आपको बताएंगे कि कौन-कौन से टेस्ट ऐसे अवेलेबल हैं। बट फिर भी आपने खुद से डॉक्टर नहीं बनना है, आपने किसी डाइटिशियन से ही, अ, रेफरेंस लेना है कि हम ये हमें लगता है क्योंकि सारे सिम्टम्स मेरे बच्चे के साथ मैच कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप हमें लिख के दे दीजिए और हम ये टेस्ट करा सकें। ठीक है जी। और नेक्स्ट जो वीडियो हम आपके लिए बहुत अच्छा सीरीज लेके आ रहे हैं कि बहुत सारे पेरेंट्स का कमेंट सेक्शन में आता है कि मैम गट हेल्थ बूस्ट कैसे करें, है ना, व्हाट आर द बूस्टर्स कि गट हेल्थ को प्रमोट करने के लिए। तो आने वाले जो वीडियोस हैं वो इसी टॉपिक पे होंगे। आइए पेरेंट्स सुनते हैं डाइटिशियन Shruti Kaushal जी को।
Hello everyone, I am dietitian Shruti Kaushal and today I am going to talk about gut health test. हमने लास्ट वीडियो में आपसे कुछ गट हेल्थ के बारे में बात करी थी और उसमें कुछ ऐसे सिम्टम्स को एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी जो आजकल हम या हम अपने बच्चों में ज़्यादातर देखते हैं। तो उन्हीं में से कुछ ऐसी कॉमन जनरल प्रॉब्लम को हम आप लोगों के साथ आज डिस्कस करेंगे, उन टेस्ट को डिस्कस करेंगे जो कि आप पता लगा सकते हैं कि आपके बच्चे की क्या प्रॉब्लम है। लेकिन पेरेंट्स कोई भी ऐसा एक सिंगल टेस्ट नहीं है जो सारी की सारी गट हेल्थ प्रॉब्लम को एक सिंगल टेस्ट बता पाए। मार्केट में बहुत सारे टेस्ट अवेलेबल हैं और हमें वही टेस्ट कराने चाहिए जो हमारे बच्चे की प्रॉब्लम से रिलेटेड हैं, और हमें खुद से भी डॉक्टर नहीं बनना है। कई बार हमारे पास बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स आ जाते हैं जो अपने आप से खुद से ही टेस्ट करा लेते हैं, बच्चे का अल्ट्रासाउंड भी करा लेंगे, बच्चे के, अ, अ, स्टूल टेस्ट भी करा लेंगे, लेकिन उसको आगे प्रोसीड नहीं कर पाते। हम टेस्ट तो करा लेते हैं, लेकिन अगर हम किसी एक्सपर्ट की सलाह ही नहीं लेंगे तो उसका क्या बेनिफिट हुआ टेस्ट कराने का। तो एक्सपर्ट की पहले हमें सलाह लेनी है, उसके बाद हमें टेस्ट कराना है। अगर हम राइट डायग्नोस बनवाएंगे तभी हम बच्चे का राइट ट्रीटमेंट करा पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अम, सबसे पहले हम, अ, बात करेंगे डायरिया या कॉन्स्टिपेशन। जिन बच्चों में पेरेंट्स लगातार आप नोटिस कर रहे हैं कि डायरिया का प्रॉब्लम है, वहाँ पर हम ज़्यादातर पेरेंट्स को रेकमेंड करते हैं कि लैक्टोज इंटॉलरेंस टेस्ट कराएं, यानी मिल्क उन बच्चों की प्रॉब्लम कर रहा है बॉडी में, हम मिल्क तो दे रहे हैं लेकिन वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो पाता या उसको डाइजेस्ट करने के लिए जो ज़रूरी एंजाइम्स हैं वो नहीं बॉडी में हैं, जिसकी वजह से बच्चे को इंटॉलरेंस हो रहा है और बच्चे को डायरिया हो रहा है। उसी दूसरी ओर हम बात करें तो कॉन्स्टिपेशन के केस में है। कई बच्चों में हमने ये भी देखा है कि कॉन्स्टिपेशन है, शुरू से ही हम पेरेंट्स से जब पूरी हिस्ट्री लेते हैं तो उसमें देखते हैं कि वो बताते हैं कि बच्चे को तो बर्थ के टाइम से ही कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है, तब वो अपने बच्चे को सपोजिटरी दे रहे थे या फिर वो बच्चे को लेक्सेटिव्स देना शुरू करते हैं जब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है। तो इस तरह की वो चीज़ें करते हैं जिसकी वजह से क्या होता है कि बच्चे का डिपेंडेंसी हो जाती है और धीरे धीरे जो बच्चे के गुड बैक्टीरिया हैं कई बार हम ओवरडोज देने के कारण वो फ्लश आउट हो जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चे को गट हेल्थ इशू और भी ज़्यादा बढ़ने लगते हैं। तो वहाँ पर भी हम Milk intolerance या लैक्टोज इंटॉलरेंस टेस्ट रिकमेंड करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि Gluten intolerance. कई बच्चों में पेट में दर्द की शिकायत रहती है, बच्चा रोता बहुत ज़्यादा है और वो पेट पे हाथ रखता है, या फिर हम देखते हैं कि कई बच्चों में स्किन पे दाने रहते हैं। और ये अक्सर तब होता है भी बच्चा कोई भी वीट का बना हुआ या Gluten का कोई भी फूड आइटम खाएगा, उसके विद इन 48 टू 72 आवर्स के अंदर अंदर बच्चे में ये सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, जिसको हम एलर्जी टेस्ट के अंदर रेकमेंड करते हैं कि आप एलर्जी का टेस्ट करा लें। तो वहाँ पे भी हमें पता चल जाता है कि बच्चे को वीट से एलर्जी है या क्या है। अब देखिए पेरेंट्स, दोनों में बहुत फ़र्क होता है, वीट एलर्जी टेस्ट भी होता है और वीट इंटॉलरेंस टेस्ट भी होता है। इंटॉलरेंस के केस में क्या होता है कि बच्चे के जो छोटे बच्चे होते हैं वो शुरू में उस वीट जो प्रोटीन है उसको अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पाते और वो बॉडी उसको अच्छे से प्रोसेस नहीं कर पाती, जिस वजह से बच्चे को स्टमक एक रहती है या कॉन्स्टिपेशन रहती है। वहीं दूसरी ओर जो एलर्जी है, एलर्जी के जो सिम्टम्स हैं वो 48 टू 72 आवर्स के अंदर हमें देखने को मिलते हैं। तो डिपेंड करता है कि केस क्या है, तभी हम आगे रिकमेंड करते हैं कि आपको एलर्जी टेस्ट में जाना चाहिए या इंटॉलरेंस टेस्ट की तरफ जाना चाहिए। उसके बाद हम देखते हैं कि कई बच्चों में बहुत ज़्यादा लाफिंग होती है, तो वहाँ पे कई बच्चों की हम देखते हैं कि बॉडी के अंदर ईस्ट की ओवरग्रोथ हो जाती है या बैक्टीरियल ओवरग्रोथ हो जाती है, जिसकी वजह से बच्चे कुछ इस तरह के बिहेवियर्स के सिम्टम्स रिफ्लेक्ट करते हैं, या बच्चे का पेट खराब रहेगा या बच्चे को भूख अच्छे से नहीं लगेगी, मीठा बहुत ज़्यादा बच्चा मांगेगा। तो इस तरह के केसेस में हम स्टूल एनालिसिस कराते हैं और बैक्टीरिया की या यीस्ट की ग्रोथ को लुकआउट करते हैं और फिर जो भी ट्रीटमेंट आगे रिक्वायर्ड है वो पीडियाट्रिशियन से आप स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि कई बच्चों में न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो जाती है। ये स्पेशली हम उन बच्चों की बात करते हैं जिन बच्चों में फ़ीवर बहुत ज़्यादा होता है। फ्रीक्वेंट फ़ीवर के कारण कई बच्चे एंटीबायोटिक्स पे रहते हैं या किसी भी इन्फेक्शन की वजह से, लंबे समय से इन्फेक्शन की वजह से बच्चे को एंटीबायोटिक्स पे रखना पड़ा।
वहाँ पे बच्चे की क्या होते हैं, जो ज़रूरी बैक्टीरिया हैं वो भी बच्चे से की बॉडी के अंदर किल हो जाते हैं और जो कि हेल्प करते हैं डाइजेशन प्रोसेस में, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे डाइजेशन प्रोसेस का। अगर वही किल हो जाएंगे तो ज़रूरी न्यूट्रिएंट कैसे एब्जॉर्ब होंगे, तो वो पहुँचेंगे ही नहीं, उसका कोई फ़ायदा नहीं। आप अपने बच्चे को जितने मर्जी अच्छे ब्रांड का मल्टीविटामिन या मल्टी मिनरल्स दें, अगर वो हमारी बॉडी में ठीक से डाइजेस्ट ही नहीं होंगे, एब्जॉर्ब ही नहीं होंगे, तो हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो अच्छा रिजल्ट हमें दिखाएं। तो वहाँ पे ज़रूरी हो जाता है हम एक बार बच्चे का न्यूट्रिशनल असेसमेंट कर लेते हैं, जिसमें ज़रूरी जो न्यूट्रिएंट्स एक बार उनके लेवल्स को चेक किया जाता है। ये बहुत काफ़ी डिटेल में होता है, लेकिन सिम्टम्स को देखकर ही हम रेकमेंड करते हैं कि बच्चे को कौन सा टेस्ट कराना चाहिए। लेकिन जो बच्चे प्रोलॉन्ग एंटीबायोटिक्स पे होते हैं वहाँ पे हम कुछ बेसिक से जो टेस्ट हैं जैसे आयरन, विटामिन ए बच्चों का कैसा है, तो ये हम कुछ ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स को इंश्योर कर लेते हैं और फिर बच्चों को ये हम देना स्टार्ट कर देते हैं। डाइटरी भी हम एडवाइस करते हैं, साथ साथ अगर सप्लीमेंट्स की ज़रूरत लगे तो वो भी हम बच्चों को देते रहते हैं। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि कई बच्चों में यूरिन इन्फेक्शन हो जाता है, बच्चा वॉशरूम नहीं जाना चाहेगा या थोड़े थोड़े गैप के बाद बच्चा इंटरवल पे टॉयलेट कर देता है, कपड़ों में कर देता है, या फिर अगर मदर कहती है कि वॉशरूम जाओ तो सडनली ये बिहेवियर रिफ्लेक्ट करता है, बच्चा रोने लग जाता है वॉशरूम के नाम से कि नहीं जाना है। बच्चे को पेन होता है जब बच्चा टॉयलेट पास करता है, तो उन केसेस में हम यूरिन इन्फेक्शन चेक कराते हैं। रूटीन यूरिन एक टेस्ट होता है वो करा लेते हैं, उससे हमें पता चल जाता है कि बच्चे को क्या प्रॉब्लम है। फिर जो भी ज़रूरी ट्रीटमेंट है वो आप अपने पीडियाट्रिशियन से ले सकते हैं। तो इस तरह के पेरेंट्स कुछ जनरल टेस्ट थे जो कि आप करा सकते हैं, लेकिन फिर मैं वही आपको कहूँगी कि एक बार एक्सपर्ट की सलाह के बिना ना कराएं तो ज़्यादा बेटर है। अगर एक्सपर्ट कहते हैं हम तभी करा लें तो हम राइट डायग्नोस बना सकते हैं और तभी हम बच्चे को ट्रीट भी कर सकते हैं। I hope कि आपको ये मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे जुड़ी और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरी ईमेल आईडी पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। Thank you so much.
So parents, hopefully आज भी इस BLESSINGS चैनल ने आपकी नॉलेज को ऐड ऑन किया होगा। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल की वीडियोस को शेयर किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. आगे भी हम आते रहेंगे आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके। Thank you.